Hey everyone, welcome to my channel my common rasoi. तो ये फेस पैक के बारे में आपको किसी ने नहीं बताया होगा, इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, इसका रिजल्ट इतना अमेजिंग है कि आप खुद देखकर हैरान रह जाओगे। और इसको बनाना भी इतना आसान है कि आप कभी भी बना सकते हो, इसको इजीली बन जाएगा। और इतना ज़्यादा सौ फेशियल आप करवाओगे ना तब भी इतना ग्लो नहीं आएगा जितना इसको लगाने के बाद में आएगा। अगर आपको कहीं शादी पार्टी फंक्शन में जाना है ना तो दो दिन पहले बस ये लगा लो, कमाल ही कमाल हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, दही लेनी है। अगर आपके पास घर की दही है तो और भी अच्छा है, लेकिन मेरे पास जिस तरीके से अब फ़िलहाल दही नहीं थी तो आप मार्केट वाली दही भी ले सकते हैं। इस तरीके से दो से तीन चम्मच आपको दही लेनी है। दही में होता है इलेक्ट्रिक एसिड, जो कि हमारी स्किन को मॉइस्चराइज रखने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, काफ़ी ज़्यादा। और हमारे दाग धब्बे जो होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा लाइट करता है, क्योंकि इसमें विटामिन सी भी होता है। तो इस तरीके से दही को इस तरीके से मिक्स करना है आपको, एक से दो मिनट देने हैं ताकि ये क्रीम की कंसिस्टेंसी में आ जाए। इस तरीके से अच्छे से मिक्स कीजिए। सेकंड चीज़ हम इसमें मिलाएंगे कॉफ़ी। कॉफ़ी तो आपको पता ही है हमारी स्किन को काफ़ी ज़्यादा लाइट बना देती है। तो कॉफ़ी का मैं हमेशा फेस पैक इस्तेमाल करती हूँ और दही में अगर आप इसे मिला लोगे ना तो आप खुद कहोगे कि ये पहले क्यों नहीं बताया हमें। तो इस तरीके से आपको अच्छे से मिला लेना है। जब भी मैं इसका इस्तेमाल करती हूँ ना, मेरी स्किन इतनी ज़्यादा ग्लो करती है, अमेजिंग रिजल्ट आता है। तो आपको हफ्ते में दो से तीन बार इसको ट्राई करना है। ये देखिए, लेकिन शादी पार्टी फंक्शन में जाने से पहले दो दिन पहले इसका ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, रिजल्ट आपके सामने होगा। तब तक इसको दो से तीन मिनट मिक्स करते हैं। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए और आपकी कुछ हेल्प हो पाए। तो ये देखिए, इसको अच्छे से मैंने मिक्स किया है दो से तीन मिनट तक, और ताकि ये इतना मतलब हमें पतला सा पेस्ट बनाना है, ज़्यादा गाढ़ा भी थिक भी नहीं बनाना है, इस तरीके से। तो ये हमारा बनकर हो गया है रेडी। और हम सेकंड चीज़ क्या करेंगे, हमें करना है स्क्रब, ताकि और ज़्यादा ग्लो आए हमारी स्किन, और ज़्यादा निखरे। जो हमारा स्किन जो धूप की वजह से सांवली सी पड़ गई है, रंगत बिल्कुल बेकार सी हो गई है। कई बार क्या होता है गर्मियों में काफ़ी चेहरा डल सा पड़ जाता है, ग्लो नहीं रहता, तो उसके लिए हम स्क्रब का यूज करेंगे। उसके लिए लेना है आपको बीटरूट, थोड़ा सा जो है काट लेना है स्लाइस की तरह, और उसके बाद थोड़ा सा हम चीनी से स्क्रब करेंगे, यानी शुगर से। अब देखिए आप पिंक पिंक सा कितना अच्छा पहले से ही ग्लो आ गया है स्क्रब करने के बाद में। तो मैंने वॉश भी कर लिया है। एक मिनट तक स्क्रब करना है आपको। अगर फेस पर कर रहे हो हल्के हाथों से कीजिए, और हाथ पैरों पर कर रही हो तो थोड़ा सा आप कर सकते हो अच्छे से। तो इस तरीके से उसको वॉश करने के बाद हमें ये जो पैक है इसको अप्लाई करना है इस तरीके से।
ये देखिए मैंने अच्छे से, अब हमें थोड़ा सा टमाटर लेना है, काटने के बाद में उसमें कॉफ़ी डाल लेनी है और इस तरीके से मसाज करनी है अच्छे से। चेहरे की चमक बढ़ाने में बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, बहुत ही ज़्यादा। वीक में दो बार आपने इसको कर लिया ना तो आप खुद कहोगे, आपको किसी जो मार्केट वाली क्रीम की, स्क्रब की, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आप नेचुरल चीज़ों से भी अपनी स्किन को काफ़ी ज़्यादा निखार सकते हो। स्किन की जो नमी होती है ना उसको बरकरार रखने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। डेड स्किन जो आपकी हो गई है उसको हटाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। चेहरों को, चेहरे को क्लीजिंग के लिए भी बहुत ज़्यादा मदद करेगा आपकी। तो इस तरीके से अच्छे से कर लेना है अपने फेस पर। ये देखिए आप रिजल्ट आपके सामने होगा, लाइव रिजल्ट दिखाऊंगी मैं। देखिए मेरा हाथ कितना डल सा लग रहा था पहले और अब ये सूख चुका है, दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं इसको, ये सूख चुका है। मैंने वॉश करके आपको दिखाती हूँ। देखिए कितना अच्छा रिजल्ट आया, कितना अच्छा।
अगर आपने ये इस्तेमाल कर लिया ना, लोगों की नज़रें नहीं हटेंगी आपके फेस पर, इतना ज़्यादा ग्लो देने वाला है। फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक ज़रूर से ज़रूर करना। Thanks for watching.